हेलो एवरीवन, कैसे हैं बच्चों आप सब? I hope all of you are good. कई क्लासेस ऑलरेडी हमने डायरेक्शन सेंस टेस्ट पे ले ली हैं, तो आगे की क्वेश्चन हम कंटिन्यू करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों आगे के क्वेश्चन डायरेक्शन सेंस टेस्ट के। तो सारे क्वेश्चन को आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी है विद डायग्राम बना बना के। जो बच्चा डायग्राम बना के एक बार कर लेगा उसको प्रॉब्लम नहीं आएगी डायरेक्शन सेंस में, काफी आसान है। और कोई एग्जाम दोगे आप, ठीक है, एसएससी वगैरह का, वहां भी ये क्वेश्चंस काम आते हैं, ठीक है। तो चलते हैं भाई डायरेक्शन सेंस टेस्ट के लिए अगला क्वेश्चन करते हैं अपनी एक्सरसाइज का। तो डायरेक्शन भूल गया, याद दिलाओ भाई, east west north and south. चलो जी आप क्वेश्चन पढ़ते हैं पहले। Mister A stand on his head, यानी उल्टा खड़ा हुआ है कोई, सॉरी अब तो नीचे रखेगा ना, कोई उल्टा खड़ा हुआ है। इन विच डायरेक्शन, अच्छा फेस कहां पर है उसका, नॉर्थ में। In which direction will his left hand, उसका लेफ्ट हैंड कौन सी साइड होगा आपको ये बताना है। एक बात बताओ बच्चों, आप पहले सीधे खड़े हो जाओ, आप सीधे खड़े हो जाओ। सीधे खड़े होने के बाद नॉर्थ की तरफ देखो, अपने आप नॉर्थ की तरफ देखो, तो राइट हैंड ये रहा, लेफ्ट हैंड ये रहा। अब उल्टे हो जाओ, उल्टे होते ही जैसे ही आप सर नीचे रखेंगे तो ये राइट हैंड इधर आ जाएगा, लेफ्ट हैंड इधर आ जाएगा, क्योंकि फेस नॉर्थ की तरफ ही रखना है। लेकिन अगर आपने फेस पलट लिया, मान लो मैं पीछे की तरफ देखने लग जाऊं, अगर मैं कहूं भाई फेस टर्न कर लेना, जैसे ही आप नीचे जाओगे, ठीक है ना, सर के बल पे खड़े हो गए आप, अपना सर नीचे ले जाओगे, पैर ऊपर लाओगे, तो फेस पीछे की तरफ कर लोगे, तो राइट हैंड इसी साइड रहेगा फिर तो। लेकिन फेस टर्न नहीं करना, फेस कहाँ पे रखना है, नॉर्थ में ही रखना है। ओके, यानी कि इसका फेस अभी भी कहाँ पर है, नॉर्थ की तरफ ही है, यानी ये पीछे की तरफ देख रहा है, पीछे की तरफ देख रहा है, तो अब ये उल्टा हो जाएगा, लेफ्ट इधर आ जाएगा, राइट इधर आएगा। आएगा या नहीं आएगा बताओ? अगर ये नॉर्थ की तरफ देख रहा होगा, अपने आप को ऐसा सोचो कि आप नॉर्थ की तरफ उल्टे खड़े हैं, तो आपका लेफ्ट हैंड कहाँ पर होगा, ईस्ट की साइड होगा, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद। A car travelling from south cover a distance of 8 kilometer from south, then turn right and turn and run another 9 kilometer. फिर कहाँ जाती है, 9 kilometer, and again turn to right and was stop, फिर स्टॉप हो जाती है। तो आप बताओ, पहले तो साउथ की तरफ, साउथ से चलेगी कोई गाड़ी, A car travelling from south cover a distance of 8 kilometre. अब साउथ तो नीचे होता है, नीचे से कहाँ जाएगा? और अगर मैं नीचे ले जाऊं तो साउथ में ही चला जाएगा। साउथ से कोई, ये तो कवर बताया ही नहीं है ना किस तरफ को जाना है पहले। तो कैसे करें बच्चों स्टार्ट इसको? लिखा है a car travelling from south, south से स्टार्ट करेगा। देखो अगर मैं इधर को ले जाऊं तो ये वेस्ट टू ईस्ट हो गया। अगर हमें साउथ से गाड़ी चलानी है तो ऐसे ही जाना पड़ेगा और कोई ऑप्शन ही नहीं है। अब नीचे से कहाँ जाओगे, ऊपर की साइड ही जाओगे, ठीक है, क्योंकि क्लियर नहीं है क्वेश्चन। तो ऊपर की तरफ मैं मानता हूँ एट किलोमीटर गया होगा। फिर then he turn to right, यहाँ से इसने क्या लिया, राइट लिया, another nine kilometre, then again turn right, तो वो वापस नीचे आ गया होगा, ठीक है। Stop. In which direction does it face now, तो फेस तो वापस नीचे आने पे साउथ की तरफ ही होगा, ठीक है ना, क्योंकि देखो अगर गाड़ी ऐसे चलाओगे तो ईस्ट में चला गया, ईस्ट में साउथ से जाना पॉसिबल ही नहीं है, ऐसे चलाऊं तो वेस्ट में चला गया, तो वेस्ट में जाने के लिए ईस्ट से स्टार्ट करना पड़ेगा। अगर साउथ से स्टार्ट करना है तो किधर को जाएगा, नॉर्थ की तरफ को ही जाएगा, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन हो गए अपने 24 एंड 25। 26 क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, इस क्वेश्चन में क्या होने वाला है 26 में। 26 क्वेश्चन, अ टैक्सी ड्राइवर, एक टैक्सी ड्राइवर है, commence his journey from a point and drive 10 kilometer toward north and turn to his left and drive another 5 kilometer. After waiting to meet a friend here he turned to his right and continue drive another 10 kilometer. He cover a distance 25 kilometer so far, but in which direction would we, would he be now? अब कौन सी डायरेक्शन में है ये आपको बताना है। बताओ भाई कैसे करें स्टार्ट। तो एक पॉइंट लेते हैं पहले ड्राइविंग के लिए, बीच में ले लेते हैं एक पॉइंट, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। चलो, आ driver commence his journey, journey start करो, कहाँ जाएगा, 10 किलोमीटर टुवर्ड नॉर्थ। नॉर्थ में अगर किसी को जाना है तो 10 किलोमीटर ऐसे ही जाना पड़ेगा। 10 किलोमीटर कहाँ गया ये, नॉर्थ में। अगले स्टेप देखते हैं, अब नॉर्थ से कहाँ जाएगा। And turn to his left, अब इसने लिया यहाँ से लेफ्ट, ठीक है, 5 किलोमीटर इधर भी गया। After waiting to meet a friend he turn to his right, यहाँ से राइट लेगा तो ऊपर कोई जाएगा, राइट ले लिया। And continue drive 10 kilometre, 10 kilometre again वो ऊपर की तरफ गया, राइट।
He cover a distance 25 kilometre, total, total 25 हो गया, ठीक है। अभी वो कौन सी डायरेक्शन में है वो आपको बताना है। अब ऊपर की तरफ जा रहा है तो ऐसा लग रहा है ये नॉर्थ की तरफ ही जाएगा, ऊपर तो नॉर्थ ही होता है, स्ट्रेट जा रहा है तो वो नॉर्थ की तरफ जा रहा है। देखो और कोई ऑप्शन ठीक नहीं है, नॉर्थ, ठीक है। ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन करते हैं फिर। अब walk 3 kilometre northward and then he turn left and goes 2 kilometre, he again turn left and goes 3 kilometre, he turn right and walk straight, in which direction is he walking now? बताओ जी, इसकी भी ड्राइंग बनाओ भाई, कैसे बनाओगे? एक पॉइंट ले लेते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो भाई ए ने वॉक किया 3 किलोमीटर टुवर्ड नॉर्थ, पहले चलेगा ये नॉर्थ की तरफ, 3 किलोमीटर तो ये चला गया। अब अगला स्टेप क्या होने वाला है, लेफ्ट लिया, लेफ्ट लेगा तो इधर होगा लेफ्ट, यहाँ से लिया left for 2 kilometre, again turn left तो डाउन हुआ होगा, एंड गोज 3 किलोमीटर, 3 किलोमीटर। यहाँ नीचे आता हुआ पर्सन, कोई पर्सन अगर नीचे आ रहा है तो उसका राइट इस साइड हो जाएगा, यहाँ से इसने राइट ले लिया, he turn right and walk straight. तो अभी कौन सी डायरेक्शन में वो जा रहा है बताओ, इस तरफ कौन सी डायरेक्शन होती है, east west north and south, तो वेस्ट में जा रहा है वो, option B will be correct, ठीक है। He is going to in west. काफी आसान आसान से क्वेश्चंस हैं जो मैंने आपको कराए, ठीक है। तो वन मोर क्वेश्चन, लो जी 28, ये क्वेश्चन देखते हैं क्या है। जो 28 है इस क्वेश्चन में क्या होने वाला है, a walk, a walk south southwards then turn right then left and then right, in which direction is from the starting point? बताओ भाई, खुद से बनाओ इसका, कैसे बनाओगे, कभी राइट कभी लेफ्ट, सिंपल सा है। कैसे बनेगा भाई इसकी ड्राइंग? चलो साउथ में जाना है पहले, यहाँ बना देते हैं छोटा सा east west north and south. South में जाना है तो पक्का वो नीचे आया होगा साउथ की तरफ। नीचे आता हुआ पर्सन पहले क्या लेगा, यहाँ पर लेफ्ट, नहीं सॉरी, आ, नीचे आ रहा है कोई पर्सन, ऊपर जा रहा है तो राइट इधर को होता है, अब नीचे को आ रहा है तो राइट इधर होगा। यहाँ से इन्होंने लिया राइट, नीचे आ रहा है ना तो राइट हैंड इस साइड होगा, तो राइट ले लिया इन्होंने। राइट, राइट लेने के बाद कोई पर्सन इधर को जा रहा है तो लेफ्ट नीचे की साइड होगा, यहाँ से क्या लिया इस कॉर्नर से फिर लेफ्ट ले लिया, लेफ्ट लेने के बाद फिर राइट ले लिया तो राइट अगेन, In which is he from starting point, उसने स्टार्ट यहाँ से किया था बट अब वो इस तरफ को जा रहा है, तो इस तरफ कौन सी डायरेक्शन मिली, वेस्ट, तो वेस्ट में जा रहा है बच्चों, वो वेस्ट में ही जा रहा है ना, या कोई और डायरेक्शन है। अच्छा एक बात और, क्या पूछा इसने, in which direction is he from the starting point से कौन सी डायरेक्शन में है। ठीक है ठीक है ठीक है, वेस्ट नहीं, वो he is going to west, but हमसे पूछा क्या है बच्चों, स्टार्टिंग से कौन सी डायरेक्शन में, वो नीचे की तरफ है, तो नीचे की तरफ हमारे पास जो डायरेक्शन होती है वो बच्चों साउथ, स्टार्टिंग से वो साउथ में है। वैसे तो हमें ये बोलना चाहिए आ, वो यहाँ से आया है इस तरफ साउथ वेस्ट, बट ऑप्शन नहीं है तो हम साउथ ही लगाएंगे अभी। स्टार्टिंग पॉइंट से पूछा है, देखो स्टार्टिंग पॉइंट से कौन सी डायरेक्शन में, ये नहीं पूछा कौन सी डायरेक्शन में जा रहे हैं, जा तो वो वेस्ट की तरफ रहा है बट स्टार्टिंग पॉइंट से कौन सी डायरेक्शन में है, तो स्टार्टिंग पॉइंट से नीचे की तरफ है तो क्या लगाएंगे हम, साउथ लगाएंगे। 29, नेक्स्ट क्वेश्चन इज 29। A man start from a point walk 15 meter toward east. East में जाना है भाई किसी को, तो स्टार्ट यहां से करते हैं और इन भाई साहब को ले चलते हैं ईस्ट में। चलो जी इधर जाएंगे, ये कहाँ जाएंगे, ये ईस्ट में। कितने metre, 15 metre toward east, then turn left. अब वो जाएगा बच्चों लेफ्ट लेगा, लेफ्ट लेगा तो पक्का ऊपर की तरफ होगा इधर, एंड वॉक 10 मीटर, ऊपर जाता हुआ पर्सन राइट ले ले, यहां से राइट तो इधर कोई होगा, ठीक है। Toward which direction is now walking. अब देखो इस क्वेश्चन में जैसे मैंने पिछले का आंसर गलत बता दिया था, इसमें वो बात पूछ रहा है कि वो कौन सी डायरेक्शन में अब चल रहा है, वो इस साइड को जा रहा है, तो इधर क्या होती है हमारी ईस्ट, ईस्ट की तरफ चल रहा है वो। ये नहीं पूछा कि स्टार्टिंग पॉइंट से कौन सी डायरेक्शन में है, ठीक है ना, कौन सी डायरेक्शन में चल रहा है बस ये बताओ। ऐसी थर्टीएथ देखो अब, a boy start walking toward west, तो स्टार्ट करते हैं भाई इनका, ये चला इधर वेस्ट की तरफ। After a while walking he turn right, उसने क्या ले लिया बच्चों, राइट ले लिया, तो राइट ऊपर की तरफ होगा। And after walking 20 minutes toward which direction he is walking now, ऊपर की तरफ जा रहा है, ऊपर कौन सी होती है, north, B will be correct, ठीक है ना। देखो बच्चों अगला क्वेश्चन, अब अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अपना, 31, 31 क्वेश्चन।
31 क्वेश्चन में क्या होने वाला है, I stand with my right hand extended side way toward south, toward which direction will his back be. उसकी बैक किधर होगी ये आपको बताना है। अब इसका डायग्राम कैसे बनाए भाई, ये तो खड़ा हुआ इंसान है, तो देखो ये खड़ा है तो इसको खड़ा करते हैं भाई पहले। देखो east west, this is north and south. I stand with my right hand, right hand रख के खड़ा हुआ है कहीं पे, okay, side ways toward south, किस तरफ को खड़ा है, साइड वेज टुवर्ड साउथ, यानी यहां पर कोई दीवार है, इसके ऊपर उसने राइट हैंड रखा हुआ है। अगर इधर राइट हैंड है बच्चों तो पक्का इस तरफ लेफ्ट हैंड होगा, यस। अगर यहां पर राइट हैंड है तो लेफ्ट हैंड कहां पर होगा, इधर। फेस किस तरफ होगा अब ये बताओ। अगर मैं राइट हैंड यहां रख दूं तो फेस किधर होगा, आप इधर देखोगे, वेस्ट की तरफ फेस करोगे तो राइट हैंड इधर होगा पक्का, ठीक है। बट इट मीन्स उसका फेस पक्का ईस्ट की तरफ है, यस और नो। उसका फेस कहां पर है, ईस्ट की तरफ है। उसका फेस कहां पर है, ईस्ट की तरफ है, तो उसका राइट हैंड इधर होगा, लेफ्ट हैंड इधर होगा। बैक किधर को होगी, वेस्ट की तरफ, ये वेस्ट में होगी इसकी बैक पक्का, ठीक है। 32, a person move 4 kilometre toward west. तो स्टार्ट करते हैं इस पर्सन को चलाना भाई, ये चल के गया कहां पर, वेस्ट में। एक पर्सन चलते चलते कहां गया, वो इधर वेस्ट में गया। Then he turn to right, कोई इधर जाता हुआ पर्सन अगर राइट ले ले तो ऊपर को जाएगा, यहां से राइट तो ऐसे ही होगी ना। अब इनने ले लिया right and move 3 kilometre, then turn to right again 6 kilometre. पहले कितना आया था, 4 किलोमीटर, तो 6 किलोमीटर तो और आगे चला जाएगा, ठीक है। In which is the direction in which he is now moving, कौन सी डायरेक्शन में जा रहा है बताओ बच्चों, ये खुद ही बता दो कौन सी डायरेक्शन में जा रहा है। चल चला चल, ये भाग के इधर को जा रहा है, इधर को जा रहा है, बताओ ईस्ट। कौन सी डायरेक्शन है बच्चों ये, ईस्ट, ईस्ट में जा रहा है ये पर्सन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 33 एंड 34।
देखो 33 क्वेश्चन में क्या है, If Mohan see the rising sun behind the temple and the sitting setting sun behind the railway station from his house, what is the direction of the temple from the railway station? ये देखो अजीब सा क्वेश्चन, अब बनाओ इसका खुद से कैसे बनाओगे, पहले एक बार ट्राई कर लो। देखो भाई इसकी डायरेक्शन अब कैसे बनाते हैं, इसकी ड्राइंग कैसे करेंगे पहले देखते हैं। If Mohan see the rising sun, तो सन राइज करने के लिए मुझे तो एक डायरेक्शन चाहिए ईस्ट। ईस्ट से निकलेगा सन, यहीं से निकलता है ना सन, कहाँ से निकलता है, ईस्ट से। And sun is behind, behind the temple, यानी यहाँ पर था हमारा टेम्पल, चलो भाई टेम्पल। मोहन यहाँ कहीं खड़ा होगा, मोहन ने देखा सन निकल रहा है कहाँ से, behind the temple, and the setting sun behind the railway station from his house. अब जब सन इवनिंग के टाइम, ठीक है ना, सनसेट होता है, तो सनसेट कहाँ पर हो रहा था, बिहाइंड द रेलवे स्टेशन। तो रेलवे स्टेशन ईस्ट में निकलता है तो जाता कहाँ पर है, वेस्ट में, यानी सन इवनिंग में यहाँ कहीं आ गया होगा। This is the railway station. अब पूछा है रेलवे स्टेशन से टेम्पल कौन सी डायरेक्शन में है, from the railway station. Temple तो सर ईस्ट में है, खत्म, और कुछ बताना ही नहीं था, सिंपल सा था, ठीक है। 34 देखो अब, Laxman went 15 kilometre to north, east, west, north and south, 15 kilometre north में। आगे देखते हैं अब क्या करना है। ही टर्न वेस्ट, यहां से कौन सी डायरेक्शन में मुड़ा वो, वेस्ट, यानी इधर को गया वेस्ट में, कवर किया उसने 10 kilometre, then turn to south, south का मतलब है पक्का वो नीचे आया होगा, ठीक है, एंड कवर 5 किलोमीटर, 5 किलोमीटर की ट्रैवलिंग करी उन्होंने। आगे देखते हैं आप, फाइनली टर्न टू ईस्ट, इधर ईस्ट की तरफ, एंड कवर 10 किलोमीटर, पूरा नहीं पहुंचेगा क्योंकि सॉरी 10 किलोमीटर में तो वापस इधर ही पहुंच जाएगा इसी लाइन पे, ठीक है। In which direction he is from his house, उसका घर इधर था कहीं नीचे, 15 किलोमीटर ऊपर गया था, फिर 10 किलोमीटर इधर गया था, 5 नीचे आया था, फिर 10 इधर आ गया, तो अपने घर से वो यहाँ पर है। क्या पूछा है अब, क्या पूछा है, in which direction he is, अपने घर से वो किस तरफ है, उसका घर ये रहा होम, और वो पर्सन यहाँ पर है अभी, तो अपने घर से ऊपर की तरफ है यानी नॉर्थ की तरफ है। Option C will be correct. देखो कुछ और लग रहा है तो बताओ। ठीक है, तो यहाँ तक कर लिया आपने। ठीक है, अब यहाँ तक के सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, बाकी करते हैं नेक्स्ट पार्ट में।